हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं हम लोग Waaree Renewable Technology के बारे में। Waaree Renewable Technology का जो शेयर है वो काफ़ी हद तक आ, एक कंसोलिडेटेड रेंज में चल रहा है और आप इसके शेयर का अगर देखेंगे तो ये एक बहुत ही स्पाइक अप, अनइवन सा स्पाइक अप यहाँ पे देखने को मिला इस पर्टिकुलर शेयर में और उसके बाद से ये शेयर डिक्लाइन होते हुए दिख रहा है। होप आपको मेरी स्क्रीन दिख रही होगी। अगर आप देखेंगे तो ये शेयर अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले ही एक अच्छी खासी रैली इस पर्टिकुलर शेयर में देखने को मिली थी, फोर्टी परसेंट के आसपास रैली इस शेयर में देखने को मिली थी और वहाँ से ये शेयर ऑलमोस्ट फोर्टी, ये जो आप रैली देखेंगे ना, मतलब ये सितंबर ट्वेल्व से लेकर सितंबर twenty five with in one week आपको इसमें ऑलमोस्ट thirty three, thirty five percent के आसपास की रैली, फोर्टी परसेंट के आसपास की रैली, थर्टी एट यहाँ पे दिख रहा है, फोर्टी परसेंट के आसपास की रैली इस पर्टिकुलर शेयर में दिखाया गया था। वहाँ से अगेन ये शेयर टेन परसेंट के आसपास मूव हो रहा है। तो मेरे कहने का ये मतलब है कि एक, अ, एक रेंज बाउंड के आसपास ये पर्टिकुलर शेयर मूव कर रहा है, कम हर बार ये शेयर अपने सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस को दिखा रहा है। तो अगर आप इसके टॉप लेवल के बारे में बात करें तो अगर इस पर्टिकुलर टॉप लेवल पे नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टी का लेवल टूटता है, अगर इसके लेवल्स निकलते हैं और लेवल टूटता है नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टी का, तो ही ये शेयर एक अच्छा अपवर्ड ट्रेंड एक्सपेक्ट किया जा सकता है। एक और मेन रीज़न है इस शेयर का अभी बहुत बेहतरीन तरीके से चलने का। देखिए, Waaree basically Waaree energy, Waaree renewable technology के तीन मोस्ट डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज है, Waaree energy, Waaree renewable technology and Waaree technologies. So अगर हम लोग बात करें Waaree technologies का तो प्रॉफिटेबल नहीं है। Waaree renewable technology EPS पे uh, काम करती है, engineering procurement and construction basis पे काम करती है renewable sector के शेयर्स में। एंड Waaree Energies जो है वो इन सब की पेरेंट कंपनी है, ठीक है। सो पेरेंट कंपनी अभी शेयर मार्केट में लिस्ट अभी तक नहीं हुई है, तो ऐसा नहीं है कि Waaree Renewable Technology का आपके पास शेयर है तो आपको शेयर होल्डिंग कोटा मिल जाएगा। पहला तो आप बात ये समझिए कि वॉर जब तक आपके पास पेरेंट कंपनी के शेयर्स होते हैं तो ही आप उसके सब्सिडी कंपनीज में शेयर होल्डिंग कोटा का मजा ले सकते हैं। पर आज के डेट में अगर हम लोग बात करें तो Waaree Energies का जो शेयर है, Waaree Energies का जो शेयर है वो बेसिकली IPO, IPO इस पर्टिकुलर शेयर का लॉन्च हो जाता, वंस इस, इस पर्टिकुलर शेयर का IPO लॉन्च हो जाता है तो वहाँ से एक बहुत अच्छा रैली इस पर्टिकुलर शेयर में देखने को मिल सकता है। तो Waaree Renewable Technology में भी ये उसका इम्पैक्ट आपको बहुत अच्छा इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा Waaree Energies का IPO जैसे ही लॉन्च होगा, तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो Waaree Energies का IPO जैसे ही लॉन्च होगा, Waaree Renewable Technology का आप में आपको रैली देखने को मिलेगा, बहुत अच्छी रैली देखने को यहाँ पे आपको मिलेगी। क्योंकि हम आपको एक बात बता रहे हैं, ये, ये बिल्कुल भी ये डेटा ड्रिवन एनालिसिस है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ऐसा होगा ही होगा। पर आप बात याद रखिएगा कि जब कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही होती है तो उसकी सब्सिडीज बॉडीज भी अच्छा परफॉर्म कर रही होती है। Waaree Renewable Technology की अगर हम लोग बात करें तो क्वार्टरली रिजल्ट को जब आप देख रहे होंगे तो क्वार्टरली रिजल्ट में आपको दिखेगा कि कंटिन्यूस ग्रोथ यहाँ पे एक, एक अच्छा कंटिन्यूस ग्रोथ इस पर्टिकुलर कंपनी में है और वही एक मेन रीज़न है इस कंपनी के बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म करने का। तो आप इस बात को ध्यान, ध्यान दीजिएगा कि इस पर्टिकुलर क्वार्टरली रिजल्ट में, प्रीवियस क्वार्टर्स के रिजल्ट में कंटिन्यूअस ग्रोथ है इस पर्टिकुलर कंपनी में। और मेन एक्चुअली इस टाइप के कंपनीज में जिसमें कंटिन्यूअस ग्रोथ होता है, अ, पिछले तीन चार, अ, से, अ, अ, क्वार्टर से यहाँ पे अच्छ-, अच्छा प्रॉफिटेबिलिटी दिख रही है। हालांकि जो लास्ट क्वार्टर था ना उसमें 236 करोड़ का रेवेन्यू तो जनरेट हुआ था, पर 41 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हुआ था और 28 करोड़ का ही प्रॉफिट था। उससे पहले अगर आप देखेंगे तो सिंगल डिजिट में इस कंपनी का प्रॉफिट रहा है, पर पिछले 3-4 क्वार्टर से इस कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा चल रहा है। एक बात और या-, याद रखिएगा कि बीजेपी, बीजेपी का, अ, जो अभी कॉन्सेप्ट चल रहा है हर घर बिजली योजना और हर घर सोलर प्लेट्स की जो योजना है, जिसपे ऑलमोस्ट, अ, 80,000 रुपीज़ तक का सब्सिडी आपको देखने को मिलेगा अगर आप सोलर प्लेट इंस्टॉल करते हैं तो। और Waaree Energies के पास 12 गीगावाट का सोलर प्रोडक्शन का प्लांट है और जो IPO लॉन्च हो रहा है ऑलमोस्ट 3000 करोड़ का IPO ये होगा, नियर टू 3000 करोड़। इसमें ये लोग क्या करने जा रहे हैं, 4 गीगावाट का और प्लांट को इंस्टॉल करेंगे तो इनकी ओवरऑल कैपेसिटी हो जाएगी 16 गीगावाट की। अगर हम आपको एक बात बता दें तो ये 16 गीगावाट में जिस पर्टिकुलर प्रोडक्ट, प्रोडक्शन कॉस्ट में या जिस कॉस्ट में ये लोग पैनल को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं ना, आज के डेट में वो पैनल उतने कॉस्ट में चाइना भी प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है। तो राइट नाउ इनका जो कॉस्ट है वो बहुत बेहतरीन है Waaree Energies का, और Waaree Energies के पैनल के कॉस्ट को, पैनल का जो कॉस्ट है वो एक डायरेक्ट कंपटीशन दे रहा है चाइना को। तो बेसिकली ये एक वर्ल्ड लेवल पे भी एक्सपोर्ट कर सकता है ये कंपनी अगर अच्छा प्रोडक्शन होता है तो। एक बात हम आपको और बता दें, renewable energy अच्छा ज़रूर है, पर renewable energy में सबसे बड़ा प्रॉब्लम है डिमांड एंड सप्लाई का। अगर इनके सीईओ जो अभी रिसेंटली इनके डायरेक्टर, अ, चेंज हुए, डायरेक्टर का भी कहना यही है कि अगर सप्लाई और डिमांड, अ, सस्ट-, मतलब अगर ये लोग फुलफिल कर देते हैं तो आई थिंक और renewable sector, अ, में कोई चैलेंज नहीं होगा, क्योंकि अल्टीमेटली घर में, अ, एसी है, फ्रिज है, टीवी है, इलेक्ट्रिसिटी है, हर एक घर में इलेक्ट्रिसिटी का कंजप्शन है। अगर वो लोग, अ, नॉन renewable sector से लेके renewable sector पे अगर, अ, कन्वर्ट होंगे तो आई थिंक ये एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा बदलते हुए भारत का। एक बात हम आपको और बता दें, जब आप देखेंगे कि Waaree Renewable शेयर्स में कुछ दिन पहले ही, अ, अ, फाइव, पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा था, वो इसलिए लगा था क्योंकि अपर सर्किट लगा था एट 1980। ये न्यूज़ जो है थोड़ा सा पुराना है, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर का है, पर हम आपको एक बात बता दें, ये अपर सर्किट सिर्फ इसीलिए लगा था क्योंकि इनके पेरेंट कंपनी को सेबी की तरफ से, अ, ग्रीन सिग्नल मिल गया था। और वहाँ से अगर आप देखेंगे तो एक बार Waaree Renewable Technology का जैसे ही, अ, प्रॉफिटेबिलिटी दिखाती है Waaree Renewable Technology, तो आप देख सकते हैं एक बहुत अच्छा, बहुत जैसे ही IPO लॉन्च होता है तो एक बहुत अच्छा प्रॉफिटेबल कॉस्ट हम लोग देख सकते हैं इस पर्टिकुलर शेयर में, प्रॉफिटेबल मूव देख सकते हैं। सोलर पैनल मेकर Waaree Energy को एक सेबी की तरफ से नोट मिल गया, पर ये न्यूज़ बहुत पुराना है and we are expecting this at the end of October, October के एंड तक या नवंबर के वेरी फर्स्ट बिगनिंग में, इन्हीं दोनों टाइम तक ये इसका IPO लॉन्च हो जाए। मेक श्योर आपको इस IPO के, इस पर्टिकुलर शेयर के IPO के बारे में सबसे पहले डिटेल आपको इसी चैनल पे मिलेगा, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा वीडियो को। और आपके पास कोई भी सजेशन है, आप चाहते हैं कि मुझे किसी और शेयर के ऊपर भी बात करना चाहिए, किसी और शेयर के आ, को कवर करना चाहिए, उसके fundamentals को कवर करना चाहिए, तो feel free to drop your comment in the comment section, ताकि हम हर एक कमेंट का रिस्पॉन्स देने की कोशिश करें। Bye bye, take care, thank you so much.